हेलो फ्रेंड्स, आज की इस चर्चा के अंदर हम बात करेंगे निफ्टी के बारे में और बैंक निफ्टी के बारे में। और चर्चा ऐसी है कि आज किसी ने उम्मीद नहीं की होगी कि बाज़ार इस तरीके से काम करेगा। जिस तरीके के डेटा थे वहाँ पर कहीं पर भी किसी को भी शायद इस तरीके की उम्मीद नहीं थी कि 250 पॉइंट निफ्टी चलेगा और 1300 पॉइंट लगभग बैंक निफ्टी चलेगा। और ये देखिएगा आज ऐसा खेला है ना डी I I's ने और जो हमारे एच एन आई इन्वेस्टर्स हैं कि एफ I I's के छक्के छुड़ा दिए। लेकिन हमें अभी ज़्यादा खुश होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये जो बुल रैली है जो आज देखने के लिए मिली है, ये कहीं ना कहीं इसकी जो पटकथा है वो वास्तव में एक्सपायरी वाले वीक में लिखी गई है। वहाँ पर कुछ ऐसा होने वाला है कि जिसकी वजह से आज एफ आईज जो है आपको घुटने टेकते हुए नजर आए। घुटने टेकते नज़र इसलिए आए क्योंकि मुझे ऐसा लगता है पर्सनली कि उन्होंने आज माल बेचा ही नहीं। आज जिस तरीके से बाजार चला, एक तरफा सुबह खुला, एक हल्की सी डिप दी और सीधी सीधी रैली, यानी कि आप अगर आप टेक्निकल चार्ट भी देखेंगे तो कोई भी एक बार भी वीकनेस के साइन नहीं आए। यानी कि जो भी इंट्राडे ट्रेडर्स हैं, ये जो पाँच मिनट के चार्ट पे ट्रेड करते हैं, फाइव मिनट्स के चार्ट पे भी ट्रेड करते हैं, तो वो आज ये समझ लीजिएगा एक बार भी ऐसा नहीं देखने के लिए मिला कि बाजार ने कहीं भी वीकनेस दिखाई हो। और सबसे खास बात यह कि जो बाइंग आ रही थी उसके सामने सेलिंग नहीं थी। एसबीआई की बात करें और इंडसइंड बैंक की बात करें तो वॉल्यूम्स थे ज़बरदस्त। एसबीआई में डबल से भी ज़्यादा वॉल्यूम थे, इंडसइंड में करीबन तीस चालीस परसेंट एवरेज वॉल्यूम से ज़्यादा थे। बाकी बैंकों में इतना बड़ा वॉल्यूम नहीं था जितनी बड़ी तेजी है। इतनी बड़ी तेजी में तो बहुत वॉल्यूम हो जाते हैं। यानी कि सेलर माल आज भी नहीं बेच रहा था। इसका मतलब है कि एफ आईज अभी आज उन्होंने जो माल बेचा है वो बहुत कम है जितनी अगर बाइंग थी। तो एफ आईज ने शायद बाजार को अपने आप ही जो है ऊपर आने दिया और शायद वो भी और ऊपर आने देंगे बाजार को। और फिर मुझे लगता है कि बुधवार से जो है वो अपना गेम खेलना शुरू करेंगे, फिर वहाँ पे थोड़ा सा हल्का सा ऑफलोड करेंगे माल। और जो लास्ट यानी कि इस वीक के बाद जो एक्सपायरी होगी, थर्सडे की एक्सपायरी भी मेन है, लेकिन थर्सडे के बाद की जो एक्सपायरी है वहाँ पर मुझे वीकनेस के संकेत जो है नज़र आते हैं और वहाँ से शायद वो वीकनेस अगले महीने के अंदर फर्स्ट वीक या सेकंड वीक तक भी जा सकती है। ये मेरे पर्सनल व्यू है जिस तरीके से मैं अभी तक जो चीज़ें देख पा रहा हूँ, क्योंकि इस तरीके की जब हम तेज़ी देखते थे तो वॉल्यूम आते थे, सेलिंग आती थी, बाइंग आती थी। लेकिन अब क्या मार्केट के अंदर जब इस तरीके की बाइंग है तो सेलर नदारत है। इसका मतलब है कि अब जो सारा ट्रेड होता है वो वास्तव में डिलीवरी बेस पे नहीं है।
अब जो रिटेल इन्वेस्टर्स है ना, वो भी एफ एन ओ ट्रेड कर रहा है। तो ये जो सारा मामला जो आज चला है वो वास्तव में पुट कॉल ऑप्शंस का है। मोस्टली लोगों को मंदी लग रही थी, सब लोगों ने पुट खरीदी हुई थी, तो पुट के सब के प्रीमियम आज बाहर हो गए। अगर आप देखेंगे तो पिछले दो हफ्तों में खुद जो है पुट और कॉल के जो राइटर्स हैं उन्होंने वो काफ़ी पैसा बनाया था। आज क्या किया है कि जिन्होंने भी कॉल राइट कर रखी थी उन सब लोगों को फंसा दिया। यानी कि जो कॉल के राइटर्स थे, जो बंदी खेल रहे थे कॉल के राइटर्स, या जिन्होंने फ्यूचर शॉर्ट्स मार रखे थे, क्योंकि देखिए फ्यूचर शॉर्ट मारने वाले का तो घूम फिर के दो चार महीने बाद आ ही जाएगा। लेकिन जिन्हों लोगों ने कॉल बेच रखी थी उन लोगों को काफ़ी बुरे तरीके से आज ट्रैप किया है। तो ये पूरे बाजार के अंदर आज ऐसा लग रहा था कि जहाँ पर सबसे ज़्यादा शॉर्ट्स हैं, यानी कि बाजार के अंदर पार्टिसिपेंट्स को पता था यहाँ शॉर्ट है, इसी को कवर कर लो। और जैसा कि हम आपको बोल रहे थे कि एफ I I तो हेजिंग रखते हैं, वो एक जगह शॉर्ट मार रहे थे, एक जगह बाय कर रहे थे। आज भी उन्होंने बहुत अच्छी सेलिंग की है, ऐसा नहीं कि उन्होंने सेलिंग नहीं की, लेकिन जितने बाजार चले हैं उससे तो ऐसा लगेगा कि हमारे जो एच एन आई इन्वेस्टर्स ने भाई साहब उन्होंने क्या बाइंग की होगी आज। तो एच एन आई इन्वेस्टर्स ने बजट के बाद हमें इतनी बड़ी बाइंग जो है देखने के लिए मिली। तो शायद हमारे H N I investor budget वाली गेम खेलने की शायद तैयारी में है, जब उन्होंने एफ I को फंसाया था। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि एफ I I's इस बार नहीं फंसेंगे, क्योंकि एफ I ने स्मार्टली धीरे धीरे माल ऑफलोड कर रखा है और जो माल उन्होंने बचा रखा है उसको शायद वो लास्ट वीक के अंदर ही उतारेंगे अपने जो भी चीज़ें, क्योंकि वो भी लोग एफ एन ओ ट्रेड करते हैं। तो जब उनके पुट के प्रीमियम्स बिल्कुल जीरो हो जाएंगे तब वो शायद सस्ते सस्ते भाव में पुट को खरीदेंगे और बाजार जब थोड़ा ओवरबोट हो जाएगा तब वो अपना माल फेंकेंगे। जैसे भी आपने देखा पिछले पंद्रह दिन पहले भी बैंक निफ्टी चौंतीस हज़ार, चौंतीस हज़ार दो सौ से किस तरीके से उन्होंने पलटी लगा दी दो दिन के अंदर ही। तो वास्तव में जो ट्रेड है वो फ्यूचर्स का नहीं है, अब ऑप्शंस के ट्रेड के ऊपर जो है ज़्यादा दारोमदार है। तो ऑप्शंस के अंदर जो प्रीमियम ये लोग बहुत अच्छे तरीके से प्लान कर रहे हैं, वो ऑप्शंस के अंदर मुझे लगता है कि रिटेल इन्वेस्टर सबसे ज़्यादा लॉस कर रहे हैं। अगर आप में से भी किसी ने ऑप्शंस के अंदर पिछले छः महीने या एक साल के अंदर लॉस किए हैं तो बताना, और जनरली बायर को लॉस करता है। लेकिन आज तो जो भी कॉल के राइटर्स थे, यानी कि जिन्होंने कॉल सेल कर रखी थी, उनको बहुत अच्छे तरीके से फंसाया। तो ये तो था मेरा बैकग्राउंड जो आज के एनालिसिस से संबंधित था। अब बात करते हैं निफ्टी की। निफ्टी चौदह हज़ार नौ सौ तेईस, दो सौ पैंतालीस पॉइंट थ्री फाइव। तो यहाँ पर ध्यान रखिएगा कि जिन लोगों ने पुट लिख, लिख रखी होती, क्योंकि जनरली हम भी जब अपने शॉर्ट्स के सामने पुट को सेल करते हैं तो पुट के अंदर तो जो है जिन्होंने भी पुट बेच रखी थी वो बहुत अच्छे प्रॉफिट्स में आए, लेकिन वहीं हेजिंग के अंदर जिनके पास शॉर्ट्स पोजीशन थी या जिन्होंने कॉल बेच रखी थी वो उसमें लॉस में है।
लेकिन फ्यूचर का क्या होता है कि फ्यूचर में आपको सौ डेढ़ सौ रुपये हमेशा एक्स्ट्रा मिलते हैं रोल ओवर करते वक्त। और दूसरा फ़ायदा ये होता है कि आप पुट के प्रीमियम्स हमेशा खाते रहते हैं, जो लोग शॉर्ट्स करते हैं या जो लोग कॉल खरीद के, जो सॉरी फ्यूचर्स खरीद के कॉल को बेचते हैं, वो लोग भी कभी कभी फंस जाते हैं और कॉल नीचे आ जाती है। तो अल्टीमेटली जो कॉल के राइटर्स हैं और जो भी पुट्स के राइटर्स हैं वो जनरली पैसा कमा रहे होते हैं, क्योंकि जो फ्यूचर्स है वो घूम फिर के दो चार महीने में ऊपर आ जाता है और जो शॉर्ट्स वाले हैं वो क्योंकि अपने पोर्टफोलियो के सामने शॉर्ट्स करते हैं तो वो लोग भी पैसा कमाते हैं। तो अल्टीमेटली जो भी नेकेड जो है कोल या पुट खरीदते हैं जनरली उनको लॉस सबसे ज़्यादा होता है, हालांकि प्रॉफिट भी सबसे ज़्यादा होता है। तो कोल के जो बायर्स थे उन्होंने तो आज बहुत मोटा पैसा कमाया होगा, लेकिन कोल के बायर्स का मुझे पता है वो सौ दो सौ रुपये जो है कमाने के बाद अपनी पोजीशन को हल्का कर देते हैं। लेकिन अगर हेजिंग के सामने होती है तो फिर वो कॉल या पुट बड़े प्रॉफिट्स या लॉस के लिए जो है वो तैयार रहते हैं। आइएगा आज का चार्ट देखिएगा, आज का निफ्टी का चार्ट है। आज निफ्टी ने 14,923 पर जो है क्लोजिंग दी। ये जो 14,923 की जो क्लोजिंग है ये काफ़ी बेहतरीन मानी जाएगी और अब इसके पास एक ही रेजिस्टेंस है, वो है 15,000 का। जैसे ही 15,000 के ऊपर क्लोज देगा ये इसके अंदर तेज़ी आ जाएगी। तो जिस तरीके से पिछले तीन दिनों के अंदर ऊपर से सेलिंग आ रही थी, आज जो है बुल्स ने कमान संभाली। और इंडेक्स के अंदर अगर हम बात करें तो ये देखिएगा अपने एक रेजिस्टेंस पॉइंट के आसपास जो है अब आएगा और एक पंद्रह हज़ार का एक साइकोलॉजिकल रेजिस्टेंस लेवल है, शायद कल उसको टच करने की कोशिश बाजार करता हुआ नजर आएगा। तो यहाँ पर आज जो सबसे वीक सेक्टर था उसी को जो है उठाया गया। तो आज आप देखिएगा जितने भी शेयर्स आपको मिलेंगे जिनसे आज निफ्टी चली है, उन सब के अंदर जो मेजर कंट्रीब्यूटर्स हैं वो चार तो बैंक ही हैं। 47.94 I H D F C bank, 37.02 I C I C bank, H D F C वही फाइनेंशियल, आप मैं बैंक तो नहीं कहूँगा लेकिन बिजनेस सेम ही है, 23.66, S B I 18.51 और रिलायंस 1960, L N T, Nestle, Bharti Airtel, S B I life और सिप्ला, ये सब नेगेटिव वाले थे। आज तेजी वाले शेयर देखना आप, सब फाइनेंशियल्स मिलेंगे। IndusInd bank 7.36, S B I 6.28, I C I C I 4.4, H D F C bank 3.85, चार तो बैंक ही है। यूपीएल को छोड़ दो फिर एक्सिस बैंक, टाटा मोटर्स, अदानी इनको छोड़ दो फिर H D F C, Hindalco को छोड़ दो फिर बजाज फिनसर्व, एन बी एफ सीज हैं या बैंक है, और कोटक महिंद्रा बैंक यानी कि बजाज फाइनेंस, ये सब देखिएगा दो परसेंट से ज़्यादा चले हैं। और ये सात परसेंट छः परसेंट का S B I, I C I चार पॉइंट चार percent, H D F C bank three point eight five. तो यहाँ पर सबसे ज़्यादा शॉर्ट्स पोजीशन थी, तो उन्हीं को जो है आज ट्रैप करता हुआ बाजार नजर आया। अब देखिएगा यहाँ पर वीकनेस थी सिप्ला में, एल एन टी में, भारती एयरटेल में, एस बी आई लाइफ में, नेस्ले में, H D F C life में, तो ये वीकनेस वाले थे। तो हालांकि बाजार अभी जो है आज I T C की तरफ देख रहा था, जब सुबह लग रहा था कि बाजार मंदा होगा तो I T C ऊपर की तरफ जा रहा था, लेकिन जब पता चला कि एन बी एफ सी ने कमान संभाल ली तो ऑपरेटर ने कहा चल तू बेटा नीचे आ जा, जिस दिन बाजार गिरेगा उस दिन तेरी ज़रूरत पड़ेगी। तो जिस दिन वो डिफेंसिव जो शेयर्स हैं उनमें जनरली प्रॉफिट बुक कर लेते हैं बड़े प्लेयर्स की, भाई चलो आज हाई बीटा चल रहा है, तो आज हाई बीटा का दिन था, तो जो बाकी थे टी सी एस या I T C जैसे जो हैवी वेट्स हैं उनको धीरे धीरे जो है नीचे की तरफ बैठा दिया गया। चलो भाई, हालांकि इन्होंने सुबह बहुत अच्छे हाई लगाए हैं, अगर आप देखेंगे तो अड़तीस सौ छप्पन का बजाज ऑटो क्लोज हुआ है, उनतालीस सौ चौबीस का हाई लगाया। अब I T C को देखो दो सौ सत्रह का हाई लगाया, दो सौ बारह पे बंद हुआ। इसी तरह के टी सी एस देखिएगा, टी सी एस तो हालांकि हाई के आसपास ही बंद हुआ है। और ये देखिए आज का धमाका, ये है धमाका निफ्टी बैंक, और निफ्टी बैंक तेरह सौ रनों की पारी। क्या यार मौका ही नहीं दिया। आप पुट बेचे जाओ और पाँच मिनट बाद पैसे कैश करते जाओ, राइट। तो जिन लोगों ने भी पुट बेच रखी थी और जहां जहां पुट बेची होगी सबने पैसे बनाए। कॉल के बायर्स भी अच्छा पैसा बना रहे थे, लेकिन कॉल में क्या होता है पहले ही खुद प्रीमियम देना पड़ता है। तो जो सेलर थे पुट के उनको उन्होंने अच्छा पैसा कमाया। जिनके पास निफ्टी बैंक बाय था उन्होंने पैसा अच्छा कमाया। जिनके पास इंडिविजुअल शेयर्स थे बैंक निफ्टी के, देखिएगा उन सबने। अब ये भी देखिएगा ये अपने रेजिस्टेंस के पास आ रही है, तो ये देखिएगा ये जो रेजिस्टेंस है ये चौंतीस तैंतीस हज़ार, ये जो पाँच सौ जहाँ पर बाजार बंद हुआ है यहाँ से लेके और ये चौंतीस हज़ार दो सौ, ये पूरा रेजिस्टेंस एरिया है। यहाँ पे देखिएगा बहुत ज़बरदस्त कंसोलिडेशन हुआ था पहले भी, गिरते वक्त भी। तो ऐसा नहीं है कि इस लेवल को तोड़ पाना इतना आसान है, एक झटके में नहीं टूटेगा, क्योंकि यहाँ तो कंसोलिडेशन हो चुका था इस कैंडल के लिए। हालांकि अभी सिंगापुर निफ्टी आपको प्लस दिखा रहा होगा, बट अभी इतना आसान नहीं है, चौंतीस दो सौ तक हो सकता है बाजार चला जाए और शॉर्ट्स वालों के बेचारों के सौदे कट जाएंगे जिनकी हेजिंग नहीं है। तो यहाँ पर ये ध्यान रखिए, ये जिन्होंने पोजीशंस बहुत बड़ी बना रखी है, जो भी लोग एफ एन ओ में ट्रेड करते हैं उनको आज मैं एक बहुत बढ़िया एडवाइस आपको दे रहा हूँ, ध्यान रखिएगा। देखिएगा जब भी आप एफ एन ओ में ट्रेड करें एक बात ध्यान रखिएगा, अगर आप सौ लोट के अंदर खेल सकते हैं, मैं एक एग्जांपल ले रहा हूँ, चलो पचास ले लेते हैं। अगर आपके पास पचास लोट की कैपेसिटी है, पचास लोट आप सेल परचेज कर सकते हैं, पचास लोट का मार्जिन है, तो ध्यान रखिएगा आप मैक्सिमम से मैक्सिमम दस लोट में ही मैनेज करिए, क्योंकि अगर आपने अपनी कैपिटल के हिसाब से सारे लोट खेल लिए तो एफ एन ओ में आप पैसा नहीं कमा पाएंगे। तो एफ एन ओ की एक सबसे खास बात यह है कि आप अपने आप को छोटी पोजीशंस के साथ रखिए, एवरेज भी करें, हेजिंग भी करें। तो अगर आपकी पोजीशन छोटी है तो देर सवेर आपको प्रॉफिट ही होगा, लेकिन अगर आप बहुत बड़े सौदे खेल लेते हैं तो आपको लॉस होगा। जैसे कि मान लीजिएगा अगर किसी बंदे ने, अगर पिछली रैली के अंदर भी मैं आपको बात बताऊं कि किसी आदमी को पचास लोट खेलने की ताकत थी और उसने तीस हज़ार पे बैंक निफ्टी शॉर्ट कर दिया, अगला बैंक निफ्टी बत्तीस हज़ार पे शॉर्ट कर दिया, उसका अगला चौंतीस हज़ार पे शॉर्ट कर दिया, अगला छत्तीस हज़ार पे शॉर्ट कर दिया, अगला सैंतीस हज़ार पे शॉर्ट कर दिया। उसके बाद भी बाजार ने उन सभी शॉर्ट्स पोजीशंस को आप देखिएगा पिछले महीने सारी शॉर्ट्स पोजीशन में प्रॉफिट आ गया।
और अगर उसने हेजिंग करके पुट भी बेची होंगी तो वहाँ भी पैसे कमाए होंगे। तो बाजार क्या होता है कि लेकिन अगर किसी के पास मार्जिन मनी नहीं रही हो, अगर किसी को मान लीजिएगा दस लोट खेलने की, पचास लोट का मार्जिन है उसके पास, तो उसको करीबन मैं तो ये कहता हूँ कि बीस परसेंट ही खेलना चाहिए। और अगर उसके बाद पोर्टफोलियो तो खेलिए। मान लीजिएगा अगर आप बैंक निफ्टी को शॉर्ट करते हैं तो आप अपने पोर्टफोलियो मान लीजिएगा अगर दस लोट आप बैंक निफ्टी में खेलते हैं तो कम से कम तीन लोट की डिलीवरी रख लीजिएगा अगर शॉर्ट खेलना है तो। और जब भी कभी शेयर खरीदना हो तो पहले पुट बेचिए, अगर जिस चीज़ के भी आपको शेयर खरीदना है उसकी पहले पुट सेल करिए। पुट सेल करने से क्या होगा कि अगर वो पुट का प्राइस नहीं आया आपका नीचे वाला तो पुट का प्रीमियम आपकी जेब में आ गया। और जब भी आपको कभी शेयर बेचना हो तो पहले उसकी कॉल बेचिए, अगर वो प्राइस नहीं आया भाई जो आप बेचना चाह रहे थे तो आपको कॉल के पैसे पूरे मिल जाएंगे। तो इसीलिए ध्यान रखिएगा कि जो कॉल ऑप्शंस के और पुट ऑप्शंस के जो सेलर्स हैं वो ज़्यादा पैसा कमाते हैं। लेकिन कभी कभार ऐसा होता है बहुत कम चांसेस में जहाँ की बायर भी पैसा कमाते हैं, जैसे कि आज कॉल ऑप्शंस के बायर ने दब के पैसा कमाया होगा, लेकिन वहीं पुट ऑप्शंस के सेलर ने भी अच्छा पैसा कमाया होगा। तो ये बात जो है आपको समझनी चाहिए। और ये जो एफ एन ओ का जो ट्रेड है ये बहुत इसमें स्किल चाहिए आपको और ये प्रैक्टिस करने से आएगा। तो इसीलिए कभी भी बहुत बड़े अमाउंट के साथ एफ एन ओ ट्रेड ना करें। पहले अगर सीख भी रहे हैं तो एक लोट दो लोट के साथ करें। और कभी भी जब भी एफ एन ओ में आप चीज़ सीख रहे हैं तो उसकी जो प्रैक्टिस है वो इंडेक्स फ्यूचर्स के साथ करें, क्योंकि किसी भी स्टॉक फ्यूचर्स के साथ आप करेंगे तो स्टॉक्स के अंदर कोई भी स्टोरी आ सकती है, कोई स्टॉक कितना भी गिर सकता है और कितना भी बढ़ सकता है। तो इंडिविजुअल स्टॉक्स में कभी भी नहीं करना चाहिए। जब भी आप ट्रेड करें तो इंडेक्स के अंदर करें। हालांकि इंडेक्स के अंदर ट्रेड करने के लिए आपको इमोशनली बहुत स्ट्रॉन्ग होना पड़ेगा। निफ्टी जो है सबसे सेफ है अगर आप इंडेक्स में ट्रेड करना चाहते हैं तो। थोड़ा सा रिस्क लेना चाहते हैं तो बैंक निफ्टी का जो है काफ़ी वोलेटिलिटी रहती है। लेकिन ध्यान रखिएगा कि जब भी आप एफ एन ओ में ट्रेड करें छोटे वॉल्यूम के साथ करें, अपनी कैपेसिटी से केवल पंद्रह या बीस परसेंट ही लगाएं। और अगर आपके सामने जब शेयर्स पड़े हों तो ही शॉर्ट्स खेलें। और अगर आप लॉन्ग भी करके जा रहे हैं तो जो भी पोजीशंस आप लॉन्ग कर रहे हैं उसकी डिलीवरी उठाने का कम से कम सेवेंटी एट्टी परसेंट पैसा आपके पास होना चाहिए कि अगर वो इंडेक्स आपको खरीदना पड़ जाए तो उसका सेवेंटी एट्टी परसेंट आपके पास है। तो आप कभी भी एफ एन ओ में मार नहीं खाएंगे। लेकिन अगर आप नेकेड खेलेंगे किसी भी साइड पर और आपके पास कोई पोजीशंस नहीं है, हेज नहीं है, तो आपको लॉस हो सकते हैं। तो ध्यान रखिएगा कि इस तरीके की परिस्थिति होने के बाद भी, जैसे कि आज हुआ, क्योंकि हमारी जनरली शॉर्ट पोजीशन रहती है, तो अगर हम एम टू एम देखें कि जितना जाता है तो उस एम टू एम का करीबन पच्चीस परसेंट जो है हमारे को आज रिकवरी हो गया हमारी हेजिंग पोजीशन से। और हमने उस पोजीशन को नेक्स्ट वीक में या कहीं हमने नेक्स्ट मंथ में जो है हम उसको ट्रांसफ़र भी कर लेते हैं या अपनी कुछ पोजीशंस को दूसरे तरीके से शिफ्ट कर लेते हैं। तो इसमें बहुत स्किल की ज़रूरत होती है। तो जो लोग एफ एन ओ में ट्रेड करते हैं उनको मैंने आज एक बहुत बड़ा मूल मंत्र दिया है कि कभी भी बहुत बड़ी पोजीशन में ना खेलें। जैसे इस तरीके का जो इंसिडेंस है वो होता तो कभी कभी है, लेकिन जब होता है तो वो एक ही बार में जो है आपके चार पाँच दस दिन का प्रॉफिट जो है साफ कर देता है।
उसके बाद देखिएगा H D F C bank, आज के 400 पॉइंट की rally, S B I two eighty six point two eight, I C I C bank two fifty seven point six eight, Kotak Mahindra one zero five point two five, Axis bank one zero point two five. अब ये देखिएगा, ये जो सारे शेयर्स हैं, 400 रनों की पारी खेली H D F C bank ने। आज भाई साहब ओपनिंग कर रहा था, फ्रंट फुट पे खेल रहा था, छक्के ही छक्के। फिर देखिएगा S B I, S B I भाई साहब चौके ही चौके मार रहा था आज, रुक नहीं रहा था। और देखिएगा पिछली बार का सबसे मजबूत शेयर, जब परसों जब बाजार गिर रहे थे फ्राइडे सेशन में, आईसीआईसीआई बैंक अकेला खड़ा हुआ था मजबूती के साथ, तो इसने टेक्निकल दिखा दिया था भाई साहब आज मैं तगड़ी पारी खेलने वाला हूँ। तो राहुल द्रविड़ वाली पारी खेली, एक एक दो दो रन करके, लेकिन ढाई सौ रन बना दिए। कोटक महिंद्रा बैंक लड़खड़ाता रहा, कभी ऊपर कभी नीचे, पर भाई साहब सेंचुरी मार ही गया, राइट। जैसे नहीं होता कि भाई साहब कभी कभी बॉलर भी सेंचुरी मार देते हैं, सेंचुरी तो मारी, हालांकि ये टॉप प्लेयर है, लेकिन आज जैसे बॉलर्स खेलते हैं ना और कभी कभी सेंचुरी मार देते हैं टेस्ट मैच में या वनडे में भी मार देते हैं, तो उस तरीके से मार दी। और एक्सिस बैंक, एक्सिस बैंक कहते हैं जी, देखिए जी, विनोद कांबली और सचिन तेंदुलकर जब खेलते थे, भाई साहब अगर सचिन तेंदुलकर रन बना देता तो विनोद कांबली उसका अच्छा मित्र था, वो भी साथ साथ सेंचुरी बना ही देता था। तो आज सचिन तेंदुलकर भाई साहब H D F C bank, उसके साथ भाई साहब सेंचुरी किसने मार दी, विनोद कांबली ने भी। तो ये हमारे टाइम की बात है, तो शायद जो मेरी उम्र के लोग होंगे उनको समझ में आ गई होगी कि मैं कौन से क्रिकेट की बात कर रहा हूँ। तो आजकल तो जो खिलाड़ी हैं वो नए हैं और मेरा जो है इंटरेस्ट भी जो है पहले जितना नहीं है, मुझे आजकल प्लेयर्स के भी जो है ज़्यादा नाम नहीं पता होते। और महेंद्र सिंह धोनी और सचिन तेंदुलकर के रिटायरमेंट होने के बाद जो है शायद हमारा रुझान भी थोड़ा कम हो गया क्रिकेट की तरफ। इंडसइंड बैंक देखिएगा आज का हीरो, एस बी I छः परसेंट, इंडसइंड सात percent, R B L bank पाँच percent, I C I bank four point four percent, bank of Baroda four point one nine. आज ऐसा लग रहा था भाई साहब लूट लो, ये कभी मिलेंगे ही नहीं आपको इस भाव पे, सब भग रहे थे बैंक। एक बेचारा वो एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक की माइनस में था, बाकी सब दौड़ लगा रहे थे भाई साहब, तेजी से दौड़ो जितना जल्दी दौड़ सकते हो। और 400 रनों की पारी तो भाई साहब H D F C bank नहीं खेलती, चार सेंचुरी ठोक दी टेस्ट मैच में। और आज तो टेस्ट मैच क्या था, तो ट्वेंटी ट्वेंटी था भाई साहब, इतनी तेजी से चल रहा था बाजार। ये देखिएगा एफ आई भाई साहब बाईस सौ पचपन रन, भाई साहब इंग्लैंड वालों की छक्के छुड़ा दी, ऑस्ट्रेलिया वालों के, इंग्लैंड वालों के। एफ आई देखिएगा बाईस सौ पचपन करोड़ की सेल करी, हमारे डी आई ने उन्नीस सौ अड़तालीस करोड़ की बाइंग की। भाई बाजार में कहाँ से आया पैसा? अरे इनकी सेलिंग डी I I से ज़्यादा है, चलो इनकी तो ये ऑब्जर्व कर गए, बाकी कहाँ से आए? Mr India. और हमारा जो रिटेल इन्वेस्टर है, जो डिलीवरी में खेलता है, एच एन आई इन्वेस्टर, साफ कर दिया आज। लेकिन ध्यान रखिएगा गेम अभी खत्म नहीं हुआ, लास्ट वीक बहुत क्रूशियल होगा इस महीने की एक्सपायरी का ध्यान रखिएगा। और अभी जो पारी है वो खेली एच एन आई इन्वेस्टर्स ने, अभी शायद कल भी फिर एच एन आई इन्वेस्टर खेलेगा आधे दिन तक। उसके बाद देखते हैं कि ये भाई साहब जो है फाइज गोरे लोग खेलते हैं या अभी इनको निपटा ही देता हमारा एच एन आई। पर लास्ट हफ्ते में जरूर आएंगे, पक्का बात ध्यान रखिए। बुधवार के बाद मुझे लग रहा है कि बुधवार के हाफ सेशन के बाद या कल के सेकंड सेशन से ये एग्रेसिव हो सकते हैं। तो एक दो दिन तो ये लगाएंगे अपनी पोजीशन को न्यूट्रलाइज करने में, और मंदी इन्होंने बना रखी है ये तो पक्का है, क्योंकि आप डेटा भी देख लो भाई साहब, आज भी कैश में सेल है। एडवांस डिक्लाइन आज कह रहा है जी, एडवांस डिक्लाइन दूर दूर तक मिलने नहीं, आज कोई मिलन नहीं होगा, आज किसी के साथ फेरे नहीं पड़े हैं। आज एडवांस अलग चल रहा था, डिक्लाइन अलग चल रहा था। एडवांस आज सुबह से ही भाई साहब ऊपर ही ऊपर। उसके बाद देखिएगा इंडेक्स में भाई साहब आठ सौ छियासी करोड़ की बाइंग घुटने पे टिका दिया भाई साहब। अब खरीद लो अपना इंडेक्स, जो शॉर्ट मारे थे वो खरीद लिया उन्होंने। और देखिएगा जी इतने दिन से स्टॉक फ्यूचर में सेलिंग हो रही थी पाँच दिन से, और ये हमारे चाइना इन्वेस्टर को पता था, बोले भैया तू शॉर्ट मार रहा है ना, ले मैं कैश में खरीदूंगा। अंडरलाइंग असेट्स तो कैश है ना भाई साहब, ये इतनी सारी शॉर्ट पोजीशन में कुछ तो कवर करा दिया, पर ये ध्यान रखिएगा इतनी जल्दी कवर करने वाले नहीं है। ये गोरे लोग हैं ना, ये मैंने पहले भी देखा ही, ये खेलते हैं ना दो दो तीन तीन महीने के हिसाब से खेलते हैं। तो मंदी तो बना रखी है इन्होंने, ये तो पक्का है। अब कब देखेंगे पुट कॉल रेशियो भाई, अभी तो कोई ख़राब हुई नहीं, अभी तो बुल के फेवर में ही है, बुल बियर बराबर की टक्कर में है। ये है जी ऑप्शन ट्रेड। तो आप लोग बहुत बार बोलते थे सर ऑप्शन ऑप्शन भी बता दो, ऑप्शन ट्रेड भी। तो आज देखिएगा भाई साहब मेन स्ट्राइक प्राइस है पंद्रह हज़ार, यहाँ पर कॉल राइटिंग हुई है three one seven seven four. तो देखिए ये इसमें ना ऑप्शन मैं बताता क्यों नहीं, क्योंकि ये नई वेबसाइट के डेटा आजकल हमें मिलते हैं और इसमें जो डेटा दिए होते हैं ना वो पीछे की जीरोस तो हटा रखी है। तो ये जो चीज़ें ये लाखों के अंदर है। तो थ्री वन सेवन सेवन ये ओपन इंटरेस्ट है पंद्रह हज़ार के ऊपर, और यहीं पर पुट में आप देखोगे तो पंद्रह हज़ार है। तो पुट तो कोई लिख नहीं रहा, अब नीचे जाओगे तो पुट देखना पड़ेगा। पुट जितनी ज़्यादा लिखी जाएंगी इसका मतलब है बाजार नीचे का वो लेवल है जहाँ पर कॉल राइट हो रखी है, वहाँ पर ऊपर का लेवल है। तो देखिएगा यहाँ पर आज पुट हट गई, यानी कि कॉल अनवाइंड हो गई, यानी कि जिन्होंने कॉल बेच रखी थी वो भी डर गए आज। पंद्रह हज़ार वालों ने भी छः हज़ार एक सौ सतासी जो है ये हटा ली अपनी, भाई साहब डर गए कि पंद्रह हज़ार टूट जाएगा। तो पंद्रह हज़ार की कॉल वाले भी ग्राउंड से बाहर होते हुए नजर आए। और देखिएगा फिर उन्होंने जाके पंद्रह हज़ार एक सौ पे भी नहीं लिखी, थोड़ी ही लिखी है। फिर देखिएगा पंद्रह हज़ार दो सौ पे लिखी है, थोड़ी मेजर लिखी गई है पंद्रह हज़ार तीन सौ पे, यानी कि बाजार ये मान के चल रहा है कि पंद्रह हज़ार तीन सौ तक जा सकता है, इधर आई है और जितनी अनवाइंड हुई है उतनी तो तीनों में मिला के भी राइट हुई है तीनों लेवल पे। तो ये जो लेवल है पंद्रह हज़ार के लेवल को जो है अब जो है बीयर्स डर गए हैं कि भाई साहब यहाँ पे कोल बेच रखी है, ऊपर आने दो। ये भी लोग ये मान के चल रहे हैं कि पंद्रह तीन सौ तक बाजार जा सकता है। तो सेफ साइड आप देखिएगा पंद्रह हज़ार पे, हालांकि अभी भी सबसे बड़ा ओपन इंटरेस्ट है, यानी कि जो तीनों ओपन इंटरेस्ट है उनमें सबसे बड़ा है। तो अभी भी मेजर रेजिस्टेंस जो है पंद्रह हज़ार ही है, लेकिन पंद्रह हज़ार में से जो कमज़ोर दिल वाले लोग थे, जो मंदी खेलते थे, जिन्होंने कॉल बेच रखी थी, वो ग्राउंड से बाहर हो गए हैं जो कमज़ोर दिल वाले हैं, और उन्होंने अपनी शिफ्टिंग कर दी है पंद्रह हज़ार एक सौ पे, पंद्रह हज़ार दो सौ पे, पंद्रह हज़ार तीन सौ पे। और उसके बाद जो सबसे बड़ी रेजिस्टेंस है पंद्रह हज़ार के बाद, पंद्रह हज़ार तो है ही, उसके बाद पंद्रह हज़ार पाँच सौ पे भी जाके शिफ्ट हो गए हैं। तो ये तो थी ऑप्शंस की। अब देखिएगा मंदी खेलने वाले, तो आपने देख लिया कि जहाँ पर जो रेजिस्टेंस आएगा और सपोर्ट जहाँ पे मिलेगी, तो देखिएगा सबसे ज़्यादा ओपन इंटरेस्ट राइट हुआ चौदह हज़ार आठ सौ पे, यानी कि अब ये अहम भूमिका निभाएगा। चौदह हज़ार आठ सौ तोड़ना आसान नहीं है। फिर देखिएगा चौदह हज़ार सात सौ यहाँ पर भी, तो ऑप्शंस के जो ट्रेड कह रहे हैं कि चौदह हज़ार सात सौ और चौदह हज़ार आठ सौ अब एक अहम भूमिका निभाते हुए नजर आएंगे। इवन चौदह हज़ार पाँच सौ के ऊपर भी जो है कुछ पुट राइटिंग हुई है, तो चौदह हज़ार पाँच सौ तो देखिएगा अभी भी सबसे बड़ा ओपन इंटरेस्ट यहीं पर है। तो चौदह हज़ार पाँच सौ तोड़ पाना शायद इस महीने के लिए, इस हफ्ते के लिए तो शायद आसान नहीं है, बट इस हफ्ते में पंद्रह हज़ार का रेजिस्टेंस अभी है क्योंकि ओपन इंटरेस्ट यहीं पे है। तो कल देखते हैं, अगर पंद्रह हज़ार के ऊपर अगर बाजार जाता है तो रेजिस्टेंस भी जो है टूटता हुआ नजर आएगा। बाजार नीचे की तरफ जाएगा तो देखिएगा चौदह हज़ार आठ सौ पे ठहरना चाहिए, क्योंकि चौदह हज़ार आठ सौ पे काफ़ी ओपन इंटरेस्ट है, चौदह हज़ार सात सौ पे भी है, और चौदह हज़ार पाँच सौ तो बहुत ही बड़ी रेजिस्टेंस का जो है काम कर सकता है, सॉरी सपोर्ट का काम कर सकता है, क्योंकि पंद्रह चौदह हज़ार पाँच सौ पे सबसे ज़्यादा पुट राइटिंग हो रखी है। देखिएगा ये मतलब क्या होता है पुट राइटिंग और जो है कॉल राइटिंग। तो ये लोग आप सुनते तो हैं रोज टीवी में, आज इसका मतलब बताता हूँ आपको क्या है। देखिएगा जो लोग कॉल खरीदते हैं इसका मतलब वो तेज़ी कर रहे हैं, तो वो तो कुछ थोड़ा सा प्रीमियम दे देते हैं और पूरा का पूरा इंश्योरेंस ले लेते हैं कि बाजार ऊपर जाएगा तो हम पैसे लेंगे। तो जिसने देखिएगा पंद्रह हज़ार की ये पुट है, ये कॉल खरीदी तिहत्तर रुपये में, तो पंद्रह हज़ार तिहत्तर रुपये के बाद अगर बाजार जाएगा तो इस व्यक्ति के पैसे बन जाएंगे सेवेंटी थ्री से ऊपर जाने पे। तो ये जो सेवेंटी थ्री से ऊपर जब बाजार जाएगा पंद्रह हज़ार तिहत्तर से ऊपर, तो कॉल के राइटर के पैसे बनेंगे। लेकिन जो लोग शेयर्स लेके बैठे होते हैं, जिनके पास बहुत सारी बड़ी मात्रा में शेयर्स हैं, उनको लगता है कि यार बाजार पंद्रह हज़ार से ऊपर नहीं जाएगा, तो वो लोग क्या करते हैं, पंद्रह हज़ार की कॉल को बेच देते हैं। तो जिनके पास वो तो खेलते हैं हेजिंग, माल रखा हुआ है, निफ्टी के पूरे पचास शेयर्स का कॉम्बिनेशन है या निफ्टी ईटीएफ है, उसके सामने कॉल बेच देते हैं। अगर वहाँ पे ऊपर जाएगा बाजार तो उनको अपनी जो भी उनके पास पोर्टफोलियो वो बढ़ जाएगा उतना, तो वो तो खेलते हैं हेजिंग। एक दूसरे लोग होते हैं जो स्पेकुलेशन खेलते हैं कि भाई इसके ऊपर तो बाजार जाएगा ही नहीं। तो पहले तरीके के जो लोग हैं उनके पास माल पड़ा होता है तो उनको पता हो मेरा बाजार कहाँ तक जाएगा, मैं कितने प्रॉफिट पे संतुष्ट हूँ, तो वो वहीं पर कॉल राइटिंग करते हैं। दूसरे होते हैं स्पेकुलेशन करने वाले, जिनके पास कुछ नहीं है, सट्टा खेलते हैं सीधा, तो वो लोग भी हैं। तो जो सट्टा खेलने वाले वो डर जाते हैं जल्दी। अगर बाजार पंद्रह हज़ार तक नहीं पहुंचा तो जिन्होंने भी कॉल खरीदी उनके सबके पैसे जीरो हो जाएंगे, और जिसने बेची है वो तिहत्तर रुपये लेके अपने पैसा मजे करेगा। उसके शेयर ऊपर नहीं भी जा रहे हैं तो वो तिहत्तर रुपये ले लेगा अगर उसने हेजिंग कर रखी है तो। और अगर किसी ने ब्लैंक खरीद रखी है तो उसको तिहत्तर रुपये उसके गए, और जिसने ब्लैंक बेच रखी है उसके तिहत्तर रुपये जो है उसने शुरू में ले ली। तिहत्तर, पंद्रह हज़ार तिहत्तर से ऊपर बाजार जाएगा तो बेचने वाले को नुकसान होगा। ठीक है, तो आज तो मैंने कॉल का बता दिया, कल मैं आपको पुट का बता दूंगा।
अब देखिएगा बैंक निफ्टी में, बैंक निफ्टी में तैंतीस हज़ार पाँच सौ एक अहम लेवल है और उसी के आसपास बाजार बंद हुए हैं। अब ये देखिएगा कि इसकी जो ऑप्शन है तैंतीस हज़ार पाँच सौ की, जो कॉल ऑप्शन है वो तीन सौ इकतीस रुपये पे है। इसका ओपन इंटरेस्ट है three four five nine five, इसका तो ओपन इंटरेस्ट है two nine one three six. तो अभी रेजिस्टेंस तो यही काम कर रही है, चौंतीस हज़ार से ज़्यादा इसी के ऊपर ज़्यादा रेजिस्टेंस है, तो यानी कि तैंतीस हज़ार पाँच सौ कल एक अहम भूमिका निभा सकता है। और बेस शिफ्ट हो गया नीचे की तरफ उनचास हज़ार छः सौ, यानी कि जो पुट के राइटर्स हैं वो तैंतीस हज़ार पर सबसे ज़्यादा है। ये वास्तव में चार लाख छियानवे हज़ार होंगे और ये जो है चौंतीस लाख के आसपास होंगे। तो ये रेजिस्टेंस जो है काफ़ी मेन है। तो मुझे नहीं लगता कि कल इसको बहुत आसानी से जो है बाजार तोड़ पाएगा, क्योंकि रेजिस्टेंस का लेवल काफ़ी मजबूत है। तो ये तीन लाख पैंतालीस हज़ार है, नहीं तो हल्का पड़ गया ये, और ये चार लाख छियानवे, तो तैंतीस हज़ार का तो बेस रहेगा और तैंतीस पाँच सौ तो ये भी टूट सकता है, ज़्यादा नहीं है वॉल्यूम, चौंतीस हज़ार में तो कुछ है ही नहीं। तो इस का मतलब ये है कि यहाँ पर भी ऑप्शंस घट गई हैं, यहाँ पर राइटिंग घटी है, यहाँ पे हालांकि राइटिंग थोड़ी सी बढ़ी है तो ना के बराबर, तो और यहाँ पर तो राइटिंग बहुत बढ़ी है। तो तैंतीस हज़ार देखिएगा एक अहम भूमिका निभाएगा, और तैंतीस हज़ार एक सौ वैसे भी बहुत मेजर सपोर्ट है। तो जिस तैंतीस हज़ार एक सौ को तोड़ के आज बाजार आया है वो तैंतीस हज़ार एक सौ एक मेजर सपोर्ट है। तैंतीस हज़ार पाँच सौ एक मेजर रेजिस्टेंस है, ध्यान रखिएगा। तो कल तैंतीस हज़ार पाँच सौ के आसपास खुद गहमा गहमी हो सकती है, अगर बाजार ऊपर ही खुल गए तो बात अलग है। तो ये सारी चर्चा जो है आज मैंने आपके साथ की। वीडियो आपको कैसी लगी ज़रूर से ज़रूर बताइए। अब वीडियो थोड़ी लंबी है, आज पच्चीस मिनट की है, लेकिन आपको बहुत सारी जो चीज़ें हैं मैंने एजुकेट भी किया आज आपको पुट कॉल ऑप्शंस के बारे में, और जो सारी चीज़ें हैं वो आपको बताई हैं। तो आगे ये सिलसिला जारी रहेगा। तो आपको ये कैसा लगा आज जो मैंने आपको पुट कॉल ऑप्शंस के बारे में बताया, ये भी ज़रूर से ज़रूर मुझे बताइएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you very much.